ganeshgita आठवां अध्याय। श्री गणेश जी का राजा वरेण्य को अपने विराट रूप का दर्शन कराना। वरेण्य बोले, हे भगवान, नारद जी के मुख से मैंने आपकी अनेक विभूतियों का श्रवण किया है। उन्हें मैं जानता हूँ, सब नहीं जानते, क्योंकि संपूर्ण विभूति तो नारद जी भी नहीं जानते। हे गजानन, आप ही उन सबको तत्व से जानते हैं। इस समय आप अपना मनोहर और व्यापक रूप मुझे दिखाइए। श्री गणेश जी बोले, अकेले मुझ में ही तुम यह चराचर संसार देखो और अनेक प्रकार के दिव्य आश्चर्य देखो, जो पूर्व काल में किसी ने नहीं देखे हैं। मैं अपने प्रभाव से तुमको ज्ञान नेत्र देता हूँ, क्योंकि मुझ सर्वव्यापक, अजन्मा और अव्यय को चरम चक्षु नहीं देख सकते। ब्रह्म जी बोले, तब वे राजा वरेण्य दिव्य दृष्टि को प्राप्त होकर भगवान गणेश जी के महान अद्भुत परम रूप को देखने में समर्थ हुए। असंख्य शोभायमान मुख, असंख्य सूंड एवं हाथ और सुगंधि से लिप्त दिव्य भूषण, वसन और माला से शोभित असंख्य नेत्र, करोड़ों सूर्यों की किरणों के समान प्रकाशित आयुध धारण किए उनके शरीर में राजा ने अलग अलग तीनों लोक देखे। यह ईश्वर का परम रूप देख प्रणाम करके राजा वरेण्य बोले, हे भगवान, मैं आपकी इस देह में देवता, ऋषिगण और पितरों को देख रहा हूँ। हे विभो, मैं सात पाताल, सात समुद्र, सात द्वीप, सात पर्वत, सात महर्षि और अनेक पदार्थों के समूह देख रहा हूँ। मैं पृथ्वी, अंतरिक्ष, स्वर्ग, मनुष्य, सर्प, राक्षस, ब्रह्म, विष्णु, महेश, इंद्र, देवता और अनेक प्रकार के जंतुओं को देख रहा हूँ। मैं अनादि, अनंत, लोकादि, अनंत भुजा और सिरों से युक्त तथा जलती हुई अग्नि के समान प्रकाशमान अप्रेममय पुरातन आपको देख रहा हूँ। मैं किरीट कुंडल धारण किए कठिनाई से देखने योग्य, आनंददायक तथा विशाल वक्षस्थल युक्त आप प्रभु का दर्शन कर रहा हूँ। देवता, विद्याधर, यक्ष, किन्नर, मुनि, मनुष्य, नृत्य करती हुई अप्सराओं और गान करते हुए गंधर्वों से आपका स्वरूप सेवित है। आठ वसु, बारह आदित्यों के गण, सिद्ध, साध्य, ये सब प्रसन्नतापूर्वक आपकी सेवा करते और महाभक्ति से विस्मय को प्राप्त होकर आपको देखते हैं। ये आपको ज्ञाता, अक्षर, वैद्य, धर्म के रक्षक, पाताल, दिशा, स्वर्ग और पृथ्वी में व्यापक और ईश्वर जानते हैं। आपके रूप को देखकर संपूर्ण लोक तथा मैं भी डर गया हूँ। यह आपका मुख अनेक तीक्ष्ण बाणों से भयंकर है तथा आप अनेक विद्याओं के परगामी हैं। प्रलय की अग्नि के समान दीप्तिमान आपका मुख है, जिसकी जटाएं आकाश को छूती हैं। हे गणेश जी, आपका यह रूप देखकर मैं भ्रांत हो गया हूँ। देवता, मनुष्य, नाग आदि और खग तुम्हारे उदय में शयन करते हैं। वे अनेक योनियों को भोग कर अंत में आप में ही उसी प्रकार प्रवेश करते हैं, जैसे सागर से उत्पन्न हुए मेघ के जल बिंदु फिर उसी में लीन हो जाते हैं।
इंद्र, अग्नि, यम, निवृत्ति, वरुण, वायु, कुबेर, ईशान, सोम, सूर्य और संपूर्ण जगत, यह सब आप ही हैं। हे स्वामिन, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। आप मेरे ऊपर अब कृपा करें। आप मेरे द्वारा पूर्व में देखा हुआ अपना सौम्य रूप मुझे दिखाइए। हे भूमन, अपनी इच्छा से क्रीड़ा करने वाले आपकी लीला को कौन जान सकता है? आपकी कृपा से मैंने इस प्रकार का ऐश्वर्यशाली रूप देखा, क्योंकि आपने प्रसन्न होकर मुझे ज्ञान चक्षु दिए थे। श्री गणेश जी बोले, हे महाबाहु, योग ना करने वाले मेरे इस स्वरूप का कभी भी दर्शन नहीं पाते। सनकादि तथा नारद आदि मेरे अनुग्रह से इस रूप का दर्शन करते हैं। चारों वेदों के अर्थ के तत्व को जानने वाले, संपूर्ण शास्त्रों में कुशल यज्ञ, दान और तप करने वाले भी मेरे इस रूप को नहीं जानते। मैं भक्ति भाव से जानने, दिखने और प्राप्त होने के योग्य हूँ। अब तुम भय और मोह को त्याग कर मेरे सौम्य रूप को देखो। हे राजन, जो भक्त मेरे पारायण एवं सर्व संग त्यागी होकर सब कर्म मुझ में ही समर्पित करते हैं और क्रोध त्याग कर सर्व प्राणियों में समान दृष्टि रखते हैं, वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। इति श्री गणेश गीतायाम अष्टम अध्याय संपूर्णम।